Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. So बच्चों, हमने इसके पहले जो क्लासेस की हैं उसमें हमने, तो पहले मैं तो बता दूं भाई, नए बच्चे जुड़ चुके हैं, हम लोग का चैप्टर चल रहा है thermal properties of material. Thermal properties of material हमारा चैप्टर चल रहा है, ऑफ मैटर। और thermal properties of matter में भाई जैसा हमने बताया था कि आपको इसमें आपको पढ़नी पड़ेगी थर्मोमेट्री, ये हम कंप्लीट कर चुके हैं। इसके बाद हमने पढ़ा नहीं आपको कैलोरीमेट्री, ये भी हम आपको करा चुके हैं। अब इसके बाद जो तीसरा टॉपिक है आज स्टार्ट करने वाला हूँ, जिसका नाम है हीट कंडक्शन, ओके, या इसी को बोलते हैं प्रोपोगेशन ऑफ हीट। प्रोपोगेशन से बढ़िया इसके लिए यूज़ होता है ट्रांसफ़र ऑफ हीट। क्या यूज़ होता है?
Transfer.
Transfer of heat. जो प्रोपोगेशन वर्ड होता है वो वेव के लिए यूज़ होता है, यहाँ पे ट्रांसफ़र ऑफ हीट यूज़ करते हैं। इसी का दूसरा नाम कुछ जगह पर चलता है बेटा, हीट ट्रांसमिशन। क्या नाम चलता है?
Heat transfer.
Heat transmission. तो अब हम लोग ब्रॉड स्केल में इसके अंदर घुसने वाले हैं, चैप्टर का तीसरा और आखिरी पड़ाव। ठीक है जी, तीसरा और आखिरी पड़ाव के अंदर हम चलने वाले हैं, जिसका नाम है ट्रांसफर ऑफ हीट कह लो, हीट कंडक्शन कह लो। कंडक्शन ना कहो इसमें, क्योंकि कंडक्शन तो हीट ट्रांसमिशन बोल लो इसको, कंडक्शन तो एक प्रकार हो गया, हीट ट्रांसमिशन कह लो भाई साहब। अब क्यों मैंने कंडक्शन वर्ड हटाया, बढ़िया चीज बता दूं मैं बच्चों, जो एक बॉडी से दूसरे बॉडी तक हीट जा रही है, ये बॉडी ए है और ये बॉडी बी है, यहां तक हीट जाने के दो तरीके हैं, यहां तक हीट जाने के दो तरीके हैं भाई साहब। इस बॉडी से हीट जाने के दो तरीके हैं। कैसे? वो दो मैं बोल गया हूं, तीन तरीके हैं, ध्यान मेरा चला गया था ओम की तरफ, यहां से रहा था। तो इससे यहां तक हीट जाने के तीन तरीके हैं। तो भैया पहला तरीका है जिसका नाम है कंडक्शन। क्या नाम है?
Conduction.
कंडक्शन। और दूसरा नाम है कन्वेक्शन, दूसरा टाइप है कन्वेक्शन, और तीसरा जो टाइप है उसका नाम है रेडिएशन। समझ गया जी, क्लियर हो गया? कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन।
Radiation.
अब कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन में क्या डिफरेंस है, ठीक है ना। एक इंपैक्टफुल लाइन है जो मेरे टीचर ने मुझे बताई थी, जो कभी कभी नहीं, कभी नहीं भूलती है। तो लाइफ में आपको भी कुछ ऐसी लाइन होगी जो कभी नहीं भूलेंगी आपको, चाहोगे भी तो नहीं भूल पाओगे। टीचर्स कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें आपको बता देंगे। मेरे टीचर ने मुझे बताया कि बहुत सारी क्लास में बच्चे बैठे हुए हैं, ये बच्चे बैठे हुए हैं इन जगहों पर। बोले जी हाँ है ना, कतार लगी हुई है बच्चों की, पहली रो में, दूसरे रो में। बाहर से कोई बच्चे के पेरेंट्स आते हैं और बोलते हैं साहब ये टिफ़िन बॉक्स हमारे बच्चे को बैठा पहुंचा दो, ये नीचे बैठा हुआ है, सबसे पीछे बैठा हुआ है। तो टिफ़िन बॉक्स यहाँ से यहाँ तक पहुँचाने का पहला तरीका है कि पहला वाला बच्चा दूसरे को दे, दूसरा वाला तीसरे को दे, तीसरा चौथे को दे, चौथा पांचवे को, छठवां और सातवें को टिफ़िन बॉक्स पहुंच जाएगा। बोलो हाँ, मतलब हर पॉइंट पर हीट ट्रेवल करती हुई गई है, गई है।
बोलो जी यस की नो? तो भैया इस वे को बोलते हैं कंडक्शन। समझ में आ गया? ये जो तरीका होता है इसको क्या बोलते हैं? कंडक्शन। दूसरा तरीका, पहला वाला बच्चा अपनी जगह से उठे और जा करके खुद से सातवें वाले बच्चे को दे दे। बोलो जी, खुद चल करके गया है, बाकी बीच वालों को इन्वॉल्व नहीं किया है, खुद चल करके गया, खुद इन्वॉल्व हुआ और लास्ट वाले को इन्वॉल्व हुआ है, जा करके उसने दे दिया। ये कहला गया कन्वेक्शन। क्या कहला गया ये? लास्ट रेडिएशन वाला जो पार्ट है, रेडिएशन वाले पार्ट में उसको देखो, कन्वेक्शन में बीच में मीडियम इन्वॉल्व है, मगर रेडिएशन वाला पार्ट है, बच्चा पहला है, सातवां है, बच्चे ने कहा भाई मैं फेंक रहा हूं तू कैच करना, इसने यहां से टिफिन को, पॉलीथिन को पकड़ा और यहां से फेंका और इस वाले ने क्या कर दिया, कैच कर लिया। बीच का कोई भी इन्वॉल्वमेंट हो ना हो कोई मतलब नहीं है। जैसे आप बॉल कैच करते हैं, बीच वाले कितने भी लोग हाथ उठाते रह जाएं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये तीन प्रकार के तरीके कहलाते हैं, एक कहलाता है कंडक्शन, एक कहलाता है कन्वेक्शन और एक कहलाता है रेडिएशन। अब तीनों में अलग-अलग लॉ लगते हैं भाई साहब। कंडक्शन का लॉ तो मैंने आपको सुबह वाली क्लास में पढ़ा दिया, जिसमें लॉ ऑफ हीट कंडक्टिविटी था, जिसमें आपने देखा था Q upon T is equals to K delta theta upon delta X या delta L into area upon L, याद आया? ये था थर्मल कंडक्टिविटी का फॉर्मूला, जिसमें के को बोलते थे कोफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी। याद है कि नहीं याद है? हाँ, यहाँ पे हमने x ला दिया बच्चों, तो यहाँ पे L लाने की जरूरत नहीं है। यदि आप L ला रहे हैं तो x को गायब कर दीजिए, ठीक है ना, बिल्कुल सही। तो बच्चों पहला लॉ हम हीट कंडक्शन का पढ़ चुके हैं। अब हमारे पास दो कन्वेक्शन और रेडिएशन है, इनको भी हम पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे, बड़ा मजा आने वाला है। तो सबसे पहले अब हम आज की जो क्लास है हम हीट कंडक्शन पे ही देखेंगे और आगे बढ़ते हैं। देखिए हीट कंडक्शन में सबसे पहला हम टॉपिक लेते हैं difference between three type of mode of, uh, conduction. तीन तीन टाइप के मोड की हम बात करते हैं, उसमें हम डिफरेंस देखने वाले हैं। तो मैं अपने स्लाइड को मूव करके कंडक्शन ये जी आ गया है। देखिए मेन इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हमारे पास पहला जो फॉर्मूला है ये आपके काम का है। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि राइट the difference, यहाँ पे लिखा हुआ है कि क्वेश्चन है अपने सामने, question number three, write the difference among conduction, okay, difference among conduction, convection and radiation. यहां से आपको टोटल क्लियर हो जाएगा कि कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन में क्या होता है।
देखिए conduction, in this mode heat flows from one particle to an another particle, the particle do not leave their places. मैंने बताया था ना, हर बच्चे को जाएगा टिफिन जाएगा। यहाँ पे मैंने बताया था एग्जाम्पल में, टिफिन का एग्जाम्पल दिया था कि भाई यहाँ से यहाँ जाएगा, यहाँ से यहाँ जाएगा, यहाँ, मगर कोई भी अपना अपनी प्लेस नहीं छोड़ेगा, अपने हाथ से पीछे दे देगा। मतलब क्या होता है, पार्टिकल वाइब्रेट करता अपनी पोजीशन से, टू एंड फ्रो मोशन करता है और बाजू वाले पार्टिकल को अपना मोशन दे देता है, फिर वो अगला मोशन उसको दे देता है। तो कंडक्शन में ये हुआ करता है। बोलिए क्लियर है? The particle do not leave their places, अपनी प्लेसेस को नहीं छोड़ते हैं। The particle receive the heat and move away. ये देखो बच्चा खुद टिफिन लेकर के चला गया था, पार्टिकल जो होता है अपनी पोजीशन से मूव करके दूसरी जगह पर चला जाएगा। बोलिए यस की नो?
Yes sir.
ठीक है जी। पार्टिकल रिसीव देयर, और इसके बाद यहाँ वाला जो पार्टिकल होगा, यहाँ वाला पार्टिकल हीट लेके ऊपर चला गया, चला गया, और जो ऊपर वाला था वो नीचे आ जाएगा, ठंडा वाला पार्टिकल, ठीक है ना। Yes, heat and move away. In this mode heat travels in a straight line. तीसरा जो पार्ट है रेडिएशन, मैंने बताया था दो पॉइंट के बीच में डायरेक्ट एनर्जी ट्रांसफर होगी with the help of a wave, with the help of a Wave.
Wave.
समझ में आ गया? With the help of a wave, wave के माध्यम से एनर्जी ट्रांसफर होगी, ठीक है। और जो हीट सेंसेशन को जो वेव लेके जाती है उस वेव को बोलते हैं इंफ्रारेड वेव। कौन सी बोलते हैं बेटा?
Infrared.
Infrared wave. जो हीट को लेकर के कैरी करती है उस वेव को बोलते हैं हम Infrared wave, ठीक है ना।
Infrared.
जो हीट सेंसेशन प्रोड्यूस करती, गर्मी प्रोड्यूस करती है। सेकेंड, मीडियम is necessary. भाई साहब इसमें मीडियम बहुत जरूरी है, मीडियम बहुत जरूरी है।
जरूर।
मैंने इसमें भी बताया था कि मीडियम इसमें नेसेसरी होगा कन्वेक्शन के लिए। कन्वेक्शन के लिए मीडियम होना जरूरी है, क्योंकि चलना भी तो जमीन पे है। टिफिन वाली बात याद आई। इसमें मीडियम की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, मीडियम की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। सन से जो आने वाला आपके पास सिग्नल है, तो जो हीट आती है सन से, ओके, सन से जो आती है वेव आती है, हीट की, हीट की सिग्नल आते हैं, वो वेव की फॉर्म में आते हैं। और आप देखेंगे कि सन से लेके अर्थ के बीच में बहुत सारी डिस्टेंस पर कोई मीडियम नहीं है। मीडियम तभी शुरू होता है जैसे वो एटमॉस्फेयर में आती है रेस। बोलो यस और नो।
Yes sir.
मतलब सन से लेकर के अर्थ तक के बीच में किसी प्रकार का कोई मीडियम नहीं है। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
चलिए next, solid are heated by conduction. हाँ भाई साहब, सॉलिड को किससे? कंडक्शन से हीट कर सकते हो। किससे? सॉलिड को कंडक्शन से हीट कर सकते हो। अब मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सॉलिड को आप, अ, अ, रेडिएशन से नहीं हीट कर सकते हो, बट जनरली सॉलिड को आप कंडक्शन से गर्म कर सकते हो। Okay, liquid and gases are heated by convection. Liquid और गैस को किससे हीट किया जाता है बच्चों?
Convection.
Convection से। And heat is given to bodies directly without affecting the medium. इसमें डायरेक्टली हीट दी जाती है, doesn't matter. Heat is given to the bodies directly without affecting the Medium.
Medium.
Medium को बिना डिस्टर्ब करे इसमें डायरेक्टली हीट दी जाती है, इसमें मीडियम डिस्टर्ब नहीं होता है। कंडक्शन में जो फ्लो होता है जो फ्लो होता है वो जिग जैग मैनर में हुआ करता है। जो एनर्जी का फ्लो होता है वो किसमें होता है? जिग जैग मैनर हुआ करता है। मतलब यदि ये है कि आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक हीट भेज रहे हैं तो ऐसा नहीं कि सीधी हीट जाएगी, थोड़ा बहुत ये आजू बाजू वालों को भी इफेक्ट करेगी, और थोड़ा बहुत क्या बहुत करती है, थोड़ा बहुत क्या बहुत करती है। बोलिए सो भाई आप देखिए, आपके पास अगर एक बड़ा सा पाइप है और आप इस पाइप को गर्म कर रहे हैं, आप यहाँ से हीट यहाँ भेजना चाह रहे हैं, तो गर्म करते करते हीट यहाँ तो जाएगी, बट यदि यहाँ पर आपने एक वैक्स मोम लगा रखा है तो यहाँ का भी मोम पिघल जाएगा।
Yes sir.
हीट आपको नीचे नीचे भेजना, मगर पाइप का ऊपर वाला हिस्सा भी क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। बोलो होगा कि नहीं होगा? होगा ना। तो इसमें हीट किस मैनर में जाती है? जिग जैग मैनर में जाती है। इसमें हीट किसमें जाएगी? जिग जैग और कर्व्ड, जिग जैग और Curved.
Curve.
इसमें कर्व को फॉलो करती है हीट। इसमें भैया हीट जो होती है सीधे स्ट्रेट लाइन में जाती है, because लेके जाने वाला सिग्नल है। सिग्नल का दूसरा नाम होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। क्या नाम होता है बेटा?
Electromagnetic wave.
Electromagnetic wave. और याद रखिएगा जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव हुआ करती है वो एकदम सीधे रास्ते पे मूव किया करती with the speed of light three into ten की पावर एट मीटर पर Second से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव मूव किया करती है।
Second.
समझ गए?
Yes sir.
Clear हो गया? तो ये वेव का रास्ता है, ये वेव का रास्ता है। और वेव के रास्ते को हम बोलते हैं रे। क्या बोलते हैं?
Ray.
रे। वेव के रास्ते को हम क्या बोलते हैं?
Ray.
रे बोलते हैं। क्लियर हो गया जी? वेव के रास्ते को हम रे बोला करते हैं। वेव इस रास्ते पे चला करती है, ठीक है ना। और चलने के तरीके को हम वेव बोलते हैं। चलने के तरीके को हम क्या बोलते हैं? वेव। ये जो पैटर्न आपको दिखाई दे रहे हैं इस तरीके के, ये, ये जो वे ऑफ ट्रांसमिशन है, this is called wave. This is a style of propagation. Style of propagation is called wave. बहुत अच्छी बात बता रहा हूं मैं आपको। स्टाइल ऑफ प्रोपोगेशन को क्या बोलते हैं? वेव। जैसे एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे एक सांप है और ये सांप ये मेढक को खाने के लिए भाग रहा है, ये मेढक बैठा हुआ है जी, समझ गए ना। और यहाँ से ये सांप आया तो सांप इस तरीके से चलेगा, बोलो हाँ है ना, चलेगा और जाके इस पर अटैक कर देगा।
Yes sir.
बोलिए सोनू। अब ध्यान से देखिए, तो यदि चलना था तो इसको तो इसका ये टारगेट तो सीधे ही होगा, बोलो हाँ है ना, यस और नो। तो what is this? This is style. ये सांप का स्टाइल है। क्या है ये?
Star.
Style है। This style is called wave. ये स्टाइल क्या कहलाता है? बट ये देखो भाई, अल्टीमेट रास्ता तो ये ट्रेवल करना है ना। This is called ray, this is called ray.
Ray.
Clear हुआ कि नहीं हुआ? पानी के ऊपर बैठ करके, पानी के ऊपर कहाँ बैठोगे? छत के ऊपर बैठ करके पत्थर मारा पानी पे, बोलो जी हाँ, पत्थर मारा, ये डिप हुआ, ये क्या बनना शुरू हो गई? वेव। क्या बनना शुरू हो गई?
Wave.
अब ये डिस्टर्बेंस ट्रेवल हो रहा है, हो रहा है, और ये डिस्टर्बेंस ट्रेवल होते होते यहाँ तक पहुंचा। तो अल्टीमेटली कैसे पहुंचा? सेंटर से यहाँ ना पहुंचा, बोलो हाँ।
Yes.
So this is called ray and this disturbance is called wave. ये जो छल्ले हैं ये क्या है? वेव। इनको हिंदी में तरंग बोलते हैं, ठीक है।
Yes sir.
और ये रे है, जैसे हिंदी में बोलते हैं का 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 किरण। क्लियर हो गया? बन जाएगा जी। तो ये किरण कहलाती है।
किरण, किरण नहीं, किरण गलत है, कुछ लोग किरण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? किरण। शाहरुख खान बोलता ना, किरण तो मेरी हो, है ना। किरण नहीं है ये, किरण है ये। क्लियर हो गया? तो ये इसको हिंदी में किरण बोलते हैं। चलो हिंदी वाले बच्चों के लिए है, अपने के लिए नहीं है। अपन तो वेव्स एंड लाइट रे पढ़ते हैं अपन, वेव्स एंड रे। तो बच्चों क्लास ट्वेल्थ में एक चैप्टर आपको आएगा, एक नहीं दो आएँगे। पहला आएगा बेटा जिसका नाम रहेगा वेव ऑप्टिक्स। क्या पढ़ोगे?
Wave optics.
Wave optics. इसमें आप लाइट के न, मतलब कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल जो आएगा उसके आप वेव पैटर्न की स्टडी करोगे। किसकी स्टडी करोगे?
Wave pattern.
Wave pattern की। और फिर आएगा आपका रे ऑप्टिक्स। क्या आएगा बच्चों?
Ray optics.
Ray optics, जिसमें आप लाइट के ट्रांसमिशन जो रास्ता होता है एक्चुअली इस वेव के चलने का रास्ता, उसका प्रोपगेटिंग वे जो है उसकी स्टडी करोगे। समझ गए?
Yes sir.
Clear हुआ? तो लाइट जो होती है बिल्कुल सीधे सीधे रास्ते में चलती है, यूँ टकराएगी तो फिर यहाँ आएगी। तो इस प्रकार की जो मूवमेंट कहलाती है ना, ये प्रोपोगेशन कहलाता है बोलतो। इसके लिए एक शब्द यूज करते हैं रेक्टिलीनियर प्रोपोगेशन। क्या बोलते हैं बेटा?
Rectilinear propagation.
Propagation. समझ में आ गया? तो इसको बोलते हैं रेक्टिलीनियर प्रोपोगेशन। चलिए टॉपिक में वापस आते हैं बच्चों। तो हम बात कर रहे थे किसकी? रेडिएशन की। तो रेडिएशन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के माध्यम से होता है, इसलिए हमेशा ये स्ट्रेट लाइन में होता है। किसमें होता है बच्चों?
Straight line.
Straight line में। तो ये थी बात अपनी हमारी difference among conduction, convection and radiation की।
Yes.
बोलिए डन, क्लियर तो है?
Yes sir.
चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला टॉपिक है what do you mean by thermal resistance. थोड़ा सा कंडक्शन जो सुबह पढ़ाया था मैंने उसके आगे, what do you mean by thermal resistance, write its unit and find out the dimensional formula. भाई मैंने आपको सुबह बताया था कि थर्मल रेजिस्टेंस क्या हुआ करता है, तो आपने देखा था क्यू अपॉन टी, जिसको हीट करंट बोलते हैं, बोलते हैं ना, Q upon T heat current is equals to, ये देखा था आपने, change in temperature theta one minus theta two, okay, theta one minus theta two into time, T time तो नीचे चला चुका है तो टाइम यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक ना, इनटू यहाँ पे कितना आएगा एरिया, और यहाँ पर कितना एल, और ये के भी आता था, याद आ गया।
Yes sir.
इस क्यू अपॉन टी को हम लोग बोलते थे हीट करंट, या थर्मल करंट भी बोल सकते हो, ठीक है ना। थर्मल करंट इसको एच से डिनोट करते थे, this is also called heat current और थर्मल करंट। तो करंट is equals to, अब देखो बेटा यहाँ पे temperature difference theta one minus theta two बचा लो, बाकी सारी पार्टी को नीचे जान दो, तो L upon K A, L upon K A. अब यदि फीलिंग करो भैया क्लास टेंथ के फॉर्मूले से, I is equal to change in potential upon resistance, I equal to voltage upon resistance, याद आया, पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन रेजिस्टेंस। तो यहाँ पे भी तो टेम्परेचर डिफरेंस है, हीट करंट को फ्लो करने के लिए कौन जिम्मेदार होता है? टेम्परेचर डिफरेंस। टेम्परेचर डिफरेंस होता है कि नहीं होता है? और टेम्परेचर डिफरेंस जितना तगड़ा होगा हीट करंट उतनी तगड़ी होगी।
क्लियर हुआ? टेम्परेचर डिफरेंस जितना तगड़ा होगा उतनी तगड़ी क्या होगी? हीट करंट। बोलो यस और नो। जितना तगड़ा प्रेशर डिफरेंस होगा उतना तगड़ा फ्लो मूवमेंट होता है, वेलोसिटी स्पीड बनती है उतनी तगड़ी। प्रेशर मूवमेंट के कारण फ्लूइड भागता है। क्या भागता है? फ्लूइड भागता है। इसीलिए तूफान आते हैं जब दबाव, कम दबाव का क्षेत्र बनता है तो अधिक दबाव से कम दबाव की ओर गैसें भागती हैं, एयर भागती है और फिर तूफान खड़ा होता है। समझ में आ गया? हाँ, जब कम दबाव बनता है तो। तो ये देखिए I equal to delta V upon R, delta V upon R, यहाँ पे theta one minus theta two कारण जो थर्मल करंट फ्लो हो रही है एच, तो H equal to change in temperature upon resistance. इस पार्ट को बेटा रेजिस्टेंस बोलते हैं, तो इसको लिखेंगे हम L upon K A, L upon K A.
K
इसको एल की जगह डिस्टेंस यहाँ पे डी ले लिया है, नो वरी, तो क्या बनेगा बेटा? डी अपॉन के ए। क्या बनेगा?
D upon K A
D upon के ए, ठीक है ना। तो इसको मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ बेटा। तो यहाँ पे एल की जगह इन लोगों ने डी ले लिया, कोई बात नहीं है। डी अपॉन के ए को ऊपर ले आइए, तो डी अपॉन के ए ले आओ इधर, तो क्या बन जाएगा equal to theta one minus theta two upon H, theta one minus theta two upon H. भाई एच नीचे जाएगा तो अपॉन में एच आएगा, और एच क्या था? एच था heat per unit second, Q upon T, Q upon T, तो क्यू नीचे बैठ जाएगा और टी ऊपर बैठ जाएगा। आई बात समझ में कि नहीं आई? तो इस तरीके से आप यहाँ से इसकी यूनिट बना सकते हैं। तो theta one minus theta two को किसमें नापेंगे अपन? केल्विन में, तो केल्विन आ गया। टाइम को किसमें नापेंगे? सेकेंड में नापेंगे। और एनर्जी को किसमें नापेंगे? जूल में, तो पर जूल आ गया। बोलो क्लियर है? क्लियर हो गया ना? तो kelvin second per joule, kelvin second per joule. तो देखिए केल्विन यहाँ पे है सेकेंड और नीचे आ गया कितना? जूल। क्लियर है? जूल अपॉन सेकेंड को क्या बोलते हैं? वॉट. तो सेकेंड अपॉन जूल को क्या बोलेंगे? वॉट का इनवर्स। भाई जूल अपॉन सेकेंड को वॉट बोलते हैं, तो सेकेंड अपॉन वॉट जूल को क्या बोलेंगे? वॉट का इनवर्स। तो इसका फॉर्मूला केल्विन वॉट इनवर्स भी बनेगा। और डायमेंशन फार्मूला तो आप लोग बना लोगे ना, सुबह मैंने बना के भी दिखाया था ना। चलिए तो क्लियर है एकदम ये, ठीक है ना। तो ये हो गया अपना थर्मल रेजिस्टेंस की बात पूरी, डन, कोई दिक्कत तो नहीं है ना।
No sir.
चलिए बच्चों अगला स्टेट, अगला क्वेश्चन देखते हैं जो सुबह हमने किया था, सुबह की क्लासेस में। Difference between steady state and variable state, steady state and variable state. मैं आपको बता देता हूँ स्टीडी स्टेट और वेरिएबल स्टेट में डिफरेंस क्या है। भाई साहब पहले आपने एक रॉड ले ली है, बोलो हाँ, और उसके बाद आपने मेरा फेवरेट काम करना शुरू कर दिया है, घर आग लगाना। क्या लगाना? आग लगाना, ठीक है ना। मैंने बहुतों के यहाँ आग लगाई है, ठीक है ना। तो ये आपने आग लगाना शुरू कर दी है। आग लगाना से क्या हो जाएगा? ये गर्म होना शुरू हो जाएगा, ठीक है ना। ये गर्म होना शुरू हो गया। अब यहाँ से पार्टिकल जो है वेरिएशन करना, इधर से वाइब्रेट करना शुरू हो गए हैं। तो वही हालत होगी जैसे भूखे बारातियों के सामने बोल दिया जाए खाना चालू किया जाए तो टूट पड़ते हैं। तो शुरुआत में रेडिएशन, क्योंकि टेम्परेचर यहाँ का थीटा वन बहुत हाई है और यहाँ का टेम्परेचर थीटा टू कैसा है बच्चों, लो है। बोलो हाँ। तो शुरुआत में टेम्परेचर काफ़ी लो है, इसलिए बड़ी भयंकर वाली जिगजैग मूवमेंट होगी पार्टिकल की, जिगजैग वाली पार्टिकल की मूवमेंट होगी और हीट तितर बितर जाएगी। कैसी जाएगी? तितर बितर, हर तरफ जाएगी, ठीक है ना। और ये जो सेक्शंस आप देख रहे हैं, ये सेक्शंस, इनका खुद का टेम्परेचर आपस में सेम नहीं होगा। जैसे मान लो ये थीटा वन है तो ये मान लो ये टेम्परेचर टी वन पे पूरा नहीं रहेगा, ये अलग रहेगा और ये अलग रहेगा।
अलग है।
तो खुद इनमें भी हीट ट्रेवल होगी, इनमें खुद में भी हीट ट्रेवल होगी। क्लियर ना भाई? गर्म करोगे तो आप देखोगे जिस समय आप गर्म करोगे तो नीचे वाला पार्ट तो गर्म रहेगा, मगर उसी समय पे जो ऊपर वाला पार्ट है ये ठंडा रहेगा। ऊपर वाला पार्ट क्या रहेगा?
ठंडा।
ठंडा रहेगा। धीरे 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 गर्म करते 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 फिर ऊपर वाला पार्ट भी गर्म हो जाएगा। बोलो हाँ, होगा कि नहीं होगा? गर्म होगा धीरे धीरे। तो हीट धीरे धीरे चलना शुरू होगी। तो यहाँ पर ये जो स्टेट है शुरुआत में, इसको बोलते हैं अपन कौन सी स्टेट? वेरिएबल स्टेट। कौन सी स्टेट?
Variable
थोड़ी देर के बाद जैसे ही स्टेडी स्टेट बनेगी बच्चों, तो फिर क्या होगा मामला? मामला ये हो जाएगा ये जितने सेक्शन हैं इनके टेम्परेचर आपस में इक्वल हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? आपस में equal हो जाएंगे।
equal
बोलो क्लियर हो गया? तो इसका टेम्परेचर बन गया टी वन और इसका टेम्परेचर बन गया टी टू। और मान लो यहां से लेकर के यहां तक का गैप है डेल्टा एक्स, डेल्टा एक्स, तो टेम्परेचर यहां पर बन जाएगा गैप कितना? Delta T. Clear हुआ? क्लियर हुआ ना? तो मैं कहूंगा डेल्टा एक्स गैप में कितना टेम्परेचर डिफरेंस आता है? Delta T. तो यूनिट गैप में, यूनिट लेंथ में कितना गैप आएगा? Delta T by delta X, delta T by delta X. Clear हुआ? इसी को बोलते हैं अपन टेम्परेचर ग्रेडियंट। क्या बोलते हैं?
temperature gradient.
Temperature gradient. Change in temperature upon change in length. Change in temperature को ही भाई साहब theta one minus theta two upon इसको X two minus X one भी लिखा जाता है। क्लियर हुआ मेरी बात? तो भाई अब हम बता रहे हैं आपको, देखिए स्टीडी स्टेट और वेरिएबल स्टेट में डिफरेंस क्या है, देखते हैं। Steady state, whenever conducting rod is heated, है, the temperature of the various part goes on increasing and after some time. पहले आप वेरिएबल स्टेट को समझो तब आपको स्टेडी स्टेट समझ में आएगी, उल्टा समझो, क्योंकि भाई पहले कौन सी स्टेट आएगी? पहले तो वेरिएबल आएगी ना। बोलो हाँ हाँ। Whenever conducting rod is heated at one end, then the temperature of various part goes up on increasing. This state is called variable state. जैसे ही रॉड को गर्म किया जाता है एक एंड पर, temperature various part goes on increasing, temperature बढ़ने लगता है, टेम्परेचर बढ़ने लगता है। भाई गोज ऑन इंक्रीजिंग का मतलब, इसका मतलब ये समझो कि ये इस पार्ट का टेम्परेचर है यहाँ का तो और यहाँ का, तो यहाँ का बढ़ते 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 दोनों बराबर होंगे उस समय तक।
समझ में आया? क्लियर हुआ?
Yes sir.
दूसरा, अब देखिए steady state. Steady state, whenever a conducting rod is heating then the temperature of the various part goes on increasing and after some time, देखो स्टेट वेरिएबल स्टेट के बाद, वेरिएबल स्टेट के बाद after some time its temperature become constant. भाई जैसा तेरा वैसा मेरा, बोलो हाँ, temperature constant, although the temperature of various part may be different. यहां यहां का टेम्परेचर डिफरेंट हो सकता भाई, ये टी वन में है तो ये किसमें हो जाएगा, टी टू में है, मगर ये एक ही क्रॉस सेक्शन में दो अलग-अलग टेम्परेचर नहीं होंगे। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
Clear हुआ कि नहीं हुआ?
Yes.
एक ही पार्ट में दो टेम्परेचर सेम होंगे, अलग-अलग वाले टेम्परेचर अलग-अलग होंगे। This state is called steady state. आई बात समझ में कि नहीं आया?
Yes sir.
Next, in this state each part of the rod absorb heat. भाई वेरिएबल स्टेट में है तो तुम इस पार्ट को गर्म कर रहे हो तो इसका पॉइंट पॉइंट हीट को क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा। क्या करेगा? पॉइंट पॉइंट हीट को एब्जॉर्ब करेगा। अब देखो भैया, अब ये स्टीडी स्टेट में आ चुका है, जितना टेम्परेचर इसका है जितना टेम्परेचर इसका है। तो आपको पता है कि हीट हमेशा लोअर टेम्परेचर से, सॉरी हायर टेम्परेचर से लोअर की ओर चलती है ना। और जब दोनों का टेम्परेचर सेम हो चुका है तो क्या कोई हीट ट्रेवल होगी, हीट एब्जॉर्ब होगी कि नहीं होगी? बोलो भाई, नहीं होगी ना। तो in this state no part of the conduction rod absorb heat. पेट भर गया, भर गया पेट, अब काय का खाएँगे हीट। क्लियर हुआ मेरी बात कि नहीं हुई? भाई ये सेम टेम्परेचर पे ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट भी आ गया। क्या इस सेक्शन को हीट की कोई ज़रूरत है? नहीं है, मतलब हीट कोई एब्जॉर्ब यहाँ पे नहीं होगी, पर्टिकुलरली इस सेक्शन में कोई हीट एब्जॉर्ब नहीं होगी। चलिए आगे, द रेट ऑफ फ्लो, यहाँ पहले ये वाला पढ़ते हैं। The rate of flow of heat depend on the thermal conductivity and capacity. The rate of flow of heat depend on thermal conductivity and capacity. देखो इसमें रेट ऑफ फ्लो जो है हीट की वो थर्मल कंडक्टिविटी के साथ साथ किस पे डिपेंड कर रही है, थर्मल Capacity, मतलब पेट में कितना खा सकता है।
Capacity.
मैंने बताई थी आपको भाई साहब, thermal capacity mass multiply by specific heat. Specific heat उसकी खुद की खपत है, स्पेसिफिक हीट किसकी खुद की खपत है। बोलो यस और नो। एक ग्राम को वन डिग्री सेल्सियस से गर्म करने के लिए जो हीट की रिक्वायरमेंट होती है, फोकस करो भाई यहाँ, एक ग्राम को वन डिग्री सेल्सियस से गर्म करने पर जो हीट की रिक्वायरमेंट होती है उसको क्या बोलते हैं, स्पेसिफिक हीट। याद आया? तो भैया जब आपके पास वेरिएबल स्टेट है तो रेट ऑफ फ्लो जो होगा हीट का वो डिपेंड करेगा किस पे, थर्मल कंडक्टिविटी पे और कैपेसिटी पे। मतलब क्या, मतलब क्या, हम हीट को आगे भेजेंगे वेरिएबल में, वेरिएबल स्टेट में, ये हीट यहाँ पे आई चल के, हम हीट को आगे भेजेंगे मगर पहले खुद का पेट भरेंगे। बोलो हाँ, हम हीट को आगे भेजेंगे मगर खुद का पेट पहले भरेंगे। और खुद का पेट क्या होता, thermal capacity M into C. याद आया?
Yes sir.
पेट भर गया खुद का, खुद का पेट भर गया। अब आई अगली थाली, जब खुद का पेट भर चुका है जी भर के, और नीचे वाले अपने पड़ोसी का भी पेट भर चुका है, तो इस थाली को कहाँ ट्रांसफर करोगे? आगे, हाँ या ना? तो अब सेकेंड पॉइंट में क्या है, अगर स्टीडी स्टेट आ चुकी है, the rate of flow of heat depend on the thermal conductivity. Thermal conductivity के किस पर? के पर। किस पर?
K
के पर, not on the thermal capacity. Thermal capacity पर डिपेंड नहीं करता। इसलिए जो स्टीडी स्टेट में कंडक्शन का लॉ बनता है बच्चों, तो याद करो कंडक्शन का लॉ क्या बना था, H is equal to K, क्या बना था?
K
के आया था। यहाँ पे थर्मल कैपेसिटी नहीं आई थी, यहाँ पे क्या आई थी? थर्मल कंडक्टिविटी आई थी। बोलो हाँ या ना? Theta one minus theta two और अपॉन में एल, और यहाँ पे कितना ए, तो के आया था। डन की not done?
Done.
बहुत बढ़िया। चलो ये हो गया अगला, अगला सवाल, ठीक है ना। अब आगे बढ़ते हैं, इसके बाद, इसके बाद, इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए अगला सवाल specific heat and thermal capacity मैंने आपको बता दिया है। स्पेसिफिक हीट का फॉर्मूला क्या होता है, आप उससे फॉर्मूला से बना सकते हैं। Delta Q, delta Q is equal to M into S into delta theta. तो यहाँ से निकाल लीजिए S equal to delta Q upon M delta theta. Clear हो गया? ये देखो डेल्टा क्यू है, नीचे डेल्टा थीटा है, इसलिए कहीं जगह डेल्टा टी ले लेता है, जिससे बच्चे कंफ्यूज ना हो जाएं। समझ में आ गया? तो स्पेसिफिक हीट क्या होती है? Heat required per, per gram per degree unit change in temperature. The amount of heat required to raise the temperature of 1 gram, कितने gram? 1 gram of substance through 1 degree Celsius is called specific heat. भाई अगर इसको आप 1 कर दोगे, इसको ही 1 कर दोगे, तो एस किसके बराबर आ जाएगा? डेल्टा क्यू के बराबर। तो S equal to delta Q हो जाएगा। तो स्पेसिफिक हीट, हीट का वो नीड है जो 1 ग्राम सबस्टांस का टेम्परेचर कितने से चेंज कर देती है? 1 डिग्री सेल्सियस से। एसआई यूनिट बनती है आपसे, डायमेंशन फार्मूला वही एनर्जी का, और सॉरी एनर्जी के नीचे इसमें मास और इसका डिवाइड कर दीजिएगा। बोलो हाँ। अगला थर्मल कैपेसिटी मैंने बता रखी थी भाई। थर्मल कैपेसिटी मतलब कि कोई दिया गया सबस्टांस एम ग्राम का है, कितने ग्राम का?
Gram.
तो 1 डिग्री सेल्सियस के चेंज के लिए टोटल कितनी हीट खाएगा? तो भाई अपन जानते हैं कि अगर कोई 1 ग्राम का है तो कितनी हीट खाता है? सी। सी मतलब क्या? स्पेसिफिक हीट, या एस बोल दो। बोलो हाँ।
Yes sir.
1 ग्राम का है तो कितनी हीट खाता है?
S.
एस खाता है ना। कोई डाउट है क्या इसमें भाई? तो अगर भैया 1 ग्राम का एस खाएगा तो एम ग्राम का कितना खाएगा? एम इंटू एस, या सी बोलोगे तो एम इंटू सी। समझ गया क्या? मतलब कोई दिया गया सबस्टांस पूरा का पूरा जो हीट खुद के लिए खाता है, जो उसकी खुद की खपत है, बोलो जी, तो वो क्या कहलाएगा?
Yes sir.
उसकी thermal capacity. The amount of heat required to raise the temperature of a substance through 1 degree Celsius is called thermal capacity. ठंड का समय था, तुमने अपनी एक्टिवा उठाई और उसमें मारी सेल्फ लिया, बोलो हाँ, ठंड के समय में एक्टिवा में सेल्फ मारा तुमने, क्लियर हुआ? एक्टिवा में आपने सेल्फ मारा, एक्टिवा स्टार्ट नहीं हुई, एक्टिवा स्टार्ट नहीं हुई, थोड़ी देर तक सेल्फ मारते रहे, बोलो हाँ या ना, खिच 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 करके आवाज आती रही, मारते रहना।
Yes sir.
क्यों भैया? जब खुद का इंजन उसका गर्म होगा तब ना वो चक्के को चलाएगा, बोलो हाँ जी। तो पहले भैया उसने उतनी एनर्जी ले ली, खुद की अपनी थर्मल कैपेसिटी के बराबर एनर्जी ले ली, एम इंटू कितना सी, समझ गए ना। पहले खुद वो गर्म हुआ इंजन उसका, फिर उसके बाद मूवमेंट स्टार्ट हुई, बोलो हाँ या ना। तो कितना जितना मास होगा उसके हिसाब से एम इंटू सी। एक्टिवा है तो चलो सेल्फ से काम चल जाएगा, बोलो। अब ट्रक होगा तो फिर क्या लगाना पड़ता है ट्रक में? हीटर का बटन आता है भाई साहब, किसका बटन?
Heater का।
हीटर का। नहीं तो दे धक्का खड़े हैं लोग, दे रहे हैं गाड़ी में धक्का, ठीक है ना, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है उसके लिए। चलिए ये हो गया, इसीलिए बैटरी चार्ज होनी चाहिए तगड़ी अच्छी सी गाड़ी की। तो भैया एक मतलब एग्जाम्पल है, ये रिलेट मत कर लेना कि भाई ब-, ब-, ऊपर उसमें वहाँ स्पेसिफिक हीट की ज़रूरत होती है। ये रिलेट मैं कर रहा हूँ, समझा रहा हूँ कि भाई उसकी खुद की कुछ डिमांड है, पहले उस डिमांड को आपको पूरा करना पड़ेगा, फिर बाद में आपकी डिमांड आएगी।
Yes sir.
Cooker को रखा गैस के बर्नर पे, बोलो तो पहले कुकर गर्म होगा कि पहले खाना गर्म होगा? <laughs> पहले कुकर गर्म होगा, हाँ या ना?
Cooker.
पहले उसको खुद तो चाहिए कुछ, तब तो वो आपका काम करेगा। ये हो गया। इसकी यूनिट बता चुका था सुबह, जूल पर केल्विन, डायमेंशन फार्मूला बना लोगे, बोलो ठीक है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए अब देखिए अगला डेरिवेशन जो कि एग्जाम में 101% आना है, ये लिख दिया मैंने 101%। अगर इसके बाद भी आप याद इसको पढ़ के नहीं जा रहे हो तो फिर क्या करा जा सकता है। Establish the relation between coefficient of linear expansion and coefficient of superficial expansion and coefficient of area expansion और coefficient of area expansion, क्योंकि सुपरफिशियल और एरिया दोनों एक ही है। तो भैया लीनियर एक्सपेंशन को क्या बोलते हैं अपन? अल्फा, और सुपरफिशियल या एरिया एक्सपेंशन को क्या बोलते हैं हम लोग? बीटा। तो यहाँ पर अल्फा और बीटा में रिलेशन मांगा गया है। यहाँ पर लीनियर एक्सपेंशन अल्फा और सुपरफिशियल बीटा में रिलेशन मांगा गया है, और कई जगह आपसे क्यूबिकल एक्सपेंशन गामा में भी रिलेशन मान लिया जाएगा। तो फिलहाल यहाँ पर आपसे अल्फा और बीटा में रिलेशनशिप पूछी गई है, ठीक है ना। तो हम लोग अब इस सिस्टम को डिराइव करने जा रहे हैं कि अल्फा और बीटा में किस प्रकार से रिलेशनशिप होती है। आइए देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे what is linear expansion. तो when only length is increasing on heating a substance the expansion is called linear expansion. When only length is increases, तो सिचुएशन ही कंसीडर कर देंगे अगर हमारा विचार लेंथ पे है। वैसे एक्सपेंशन तो तीनों में होता है, लेंथ ब्रेड्थ हाइट सब में ही होता है। Superficial, when on heating a substance its area increases then expansion is called superficial expansion.
Superficial.
अब आइए देखते हैं, Let one side of a square be lamina L. लो भाई साहब, एक एल लेंथ का एक स्क्वायर ले लो, ये भी लेंथ एल है, ये भी लेंथ एल है, ये भी लेंथ एल है, ये भी लेंथ एल है। Let on heating a substance, let only length increase on heating substance तो हो गया। Let one side of a square be lamina S L, its temperature increase by delta T. गरम कर दिया भाई साहब इसको, आग लगा दी यहाँ पे, ठीक है, और इसको गर्म करना अपन ने शुरू कर दिया है, ठीक है ना। तो इसका टेम्परेचर बढ़ करके, पहले जो भी टेम्परेचर था, अब इसका टेम्परेचर पहले टी था और टी से बढ़ करके हो गया कितना, डेल्टा टी। तो इसकी जो लेंथ है थोड़ी थोड़ी बढ़ गई, इसकी लेंथ आ गई नीचे तक, तो एक नई प्लेट बढ़ गई। ये देखो भैया, बोलो क्लियर है। तो लेंथ में टोटल जो इंक्रीजमेंट हुआ है, इसमें बढ़ गई जो लेंथ बढ़ी वो कितनी हो गई, नई वाली length L plus delta L, L plus delta L. और ये स्क्वायर था तो यहाँ भी कितना बढ़ेगा बोलो, एल प्लस डेल्टा एल। हुआ कि नहीं हुआ? सो, क्या लिखा है, its temperature increase by delta T, तापमान को बढ़ाया गया, so its side is increases by delta L. तो इनिशियल एरिया कितना होगा, एल का स्क्वायर, तो फाइनल एरिया कितना हो जाएगा बच्चों, एल प्लस डेल्टा एल का होल स्क्वायर। बोलो हाँ होगा ना भाई, पहले वाला एरिया साइड, साइड का स्क्वायर तो एल का स्क्वायर, दूसरे वाले एरिया में साइड कितनी हो गई, एल प्लस डेल्टा एल, तो एल प्लस डेल्टा एल का whole square. Now change in area की बात करो तो change in area equal to final area minus initial area, तो चेंज एरिया इक्वल टू इतना आ गया, इसको ओपन कर देता हूँ, चेंज इन एरिया को क्या बन जाएगा, A square plus two A B plus B का स्क्वायर माइनस एल का स्क्वायर।
Initial.
क्लियर कि not clear?
Yes sir.
तो change in area L square से एल स्क्वायर क्या हो गया, Cancel, केवल कितना बचा अपने पास बोलिए, two L delta L plus delta L का होल स्क्वायर।
Cancel.
बेटा जो एक्सपेंशन होता है वो कोई किलोमीटर में ना हो हो जाता है, वो मिलीमीटर में होता है। किसमें होता है? मिलीमीटर में, बहुत ही कम होता है। और आपको पता है जब ये बहुत कम है तो बहुत कम का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, उससे भी कम हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, नेग्लिजिबल। तो इसको हम क्या कर देंगे, नेग्लेक्ट कर देंगे, मतलब टोटल हमारे पास आ गया delta A is equal to two into L into delta L. बोलो आ गया टू एल डेल्टा एल। ठीक है, अब देखते हैं, अब हमारे पास जो फॉर्मूला होता है एक्सपेंशन का, कोफिशिएंट ऑफ सुपरफिशियल एक्सपेंशन, वो क्या हुआ करता है। तो मैं यहाँ पर तीनों फॉर्मूले आपको बना करके दिखा देता हूँ, अल्फा बीटा गामा का। अल्फा के लिए जो coefficient of linear expansion alpha निकलता है उसके लिए फॉर्मूला कैसे बनता है, फॉर्मूला होता है length at temperature T, length at temperature T. Actually बेटा डिग्री सेल्सियस में काम चलता है तो इसको सबको हम क्या लेते हैं, स्मॉल टी, क्योंकि डिग्री सेल्सियस के लिए हम लोग स्मॉल टी यूज़ करते हैं और कैपिटल टी किसके लिए यूज़ करते हैं, केल्विन के लिए। किसके लिए यूज करते हैं? केल्विन के लिए। एल टी बराबर एल जीरो मतलब जीरो डिग्री सेल्सियस पर temperature length, sorry zero degree Celsius पर लेंथ वन प्लस अल्फा और क्या change in temperature, change in, तो भैया पहला टेम्परेचर जीरो था, बाद में कितना हो गया टी, तो टी में से जीरो माइनस करोगे तो कितना आएगा?
Temperature
टी ही तो आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? तो यहाँ पर लिख दिया आपने। अब चलिए इसको खोल दीजिए, तो L T equal to L zero खोल दिया, plus L zero alpha into कितना टी। ठीक है, अगर आप बहुत ही ज़्यादा फिजिक्स की बाल की खाल निकालते हैं तो मैं कहूँगा टी की जगह डेल्टा थीटा ले लीजिए आप। अगर आप कहेंगे नहीं सर हमें तो चेंज इन टेम्परेचर ही लिखना है, चेंज इन क्या लिखना है? टेम्परेचर ही लिखना है, क्योंकि हम चले थे जीरो से और नया टेम्परेचर आ गया है टी, तो टी माइनस जीरो ही लिखेंगे हम, हम इसकी जगह टी नहीं लिखेंगे, हम तो इसको डेल्टा थीटा ही लिखेंगे। तो आइए डेल्टा थीटा भी आप इसकी जगह कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है मेरे को। चलिए तो क्या करें, उसको आगे करिए, एल टी माइनस कितना हो गया L zero equal to L zero alpha और कितना टी। क्लियर है? तो बच्चों यहाँ से L T minus L zero और नीचे डिवाइड कर दिए कितना एल जीरो इंटू कितना टी, और यहाँ पे क्या बचेगा alpha. This is called coefficient of linear expansion. समझ में आ गया बच्चों? ये है कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन। कुछ लोग चाहें इसको तो लिख सकते हैं length at temperature T minus length at temperature zero degree Celsius, length at temperature zero और into delta theta, into delta equal to कितना अल्फा।
theta
बोलिए क्लियर है? So this is called coefficient of length linear expansion. अब इसी तरीके से यदि आप बात करते हैं सुपरफिशियल एक्सपेंशन के लिए, तो superficial expansion area at temperature T equal to area at temperature zero one plus beta delta T या डेल्टा थीटा व्हाटएवर। चलो इस बार डेल्टा थीटा ले लेता हूँ, इस बार डेल्टा टी ले लेता हूँ, या टी ही रख लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। पिछले वाले क्वेश्चन में हम क्या लेके चल रहे हैं, डेल्टा टी लेके चल रहे हैं, तो चलो इस बार डेल्टा टी ले लेता हूँ। ले लूँ डेल्टा टी, चलेगा ना बच्चों? बोलो भाई।
Yes sir.
हाँ, तो A area at temperature T equal to बेटा इसको खोल डालो, ये क्या हो जाएगा बेटा A zero plus A zero into beta into delta T, इसको यहाँ माइनस करो, क्या हो जाएगा A T minus A zero equal to इधर ये पार्ट बच जाएगा ए जीरो इंटू बीटा और डेल्टा टी, बीटा को यहाँ पर रोक लीजिए तो क्या आ जाएगा A T minus A zero upon A zero delta T. Clear?
This is what beta, ये क्या है? बीटा। इसी तरीके से क्यूबिकल एक्सपेंशन कोफिशिएंट गामा निकाल लीजिएगा आप, है ना, जो कि बनेगा क्या, V T minus V zero upon V zero delta T. फिलहाल हम इसके चक्कर में आ चुके हैं, A T minus A zero upon A zero delta T. Clear है? तो ए टी क्या निकला है हमारा, ए टी हमारा निकला है ये डेल्टा ए निकला है अपने पास में कितना, two L delta L, two L into delta L. A T minus A zero मतलब change in area. What is this? Change in area ही तो है। अरे भैया beta is equal to final area A T, initial area A zero upon कितना, ए जीरो डेल्टा टी, है ना। तो ये क्या है, ये चेंज इन एरिया ही तो है हमारा। क्या आ गया ये, ये आ चुका है टू एल, है ना, two L delta L, two L delta L. Clear हुआ कि नहीं हुआ? टू एल डेल्टा एल की delta T, two L delta L, बिल्कुल सही, क्लियर। और नीचे ए जीरो, ए जीरो मतलब कि इनिशियल एरिया। जब मैं आपको पढ़ाया था इनिशियल एरिया कितना था, एल स्क्वायर था कि नहीं था बताइए। तो यहाँ पे मैंने क्या पुट कर दिया, एल स्क्वायर, क्योंकि भैया क्यू स्क्वायर था, स्क्वायर की लेंथ एल थी तो एल का स्क्वायर, और यहाँ पे कितना आ गया डेल्टा टी। चलो एक एल से एक एल काट दिया तो ये हो गया टू, यहाँ पे क्या बच गया डेल्टा एल अपॉन एल और delta T, change in length upon original length delta T.
Cancel. Yes sir.
ध्यान से देखिए क्या था, ये देखिए ऊपर चेंज इन लेंथ है, है कि नहीं है, change in length upon original length into delta T. तो ये क्या था, अल्फा तो था, तो इसलिए मैं यहाँ पे इसको लिख सकता हूँ equal to two times of alpha. So क्या हो गया, beta equals to two alpha, beta equals to, clear.
Two alpha.
तो पहला रिलेशन आ गया है beta equals to two alpha. यदि दोनों साइड टू में डिवाइड कर दीजिए, टू का डिवाइड कर दीजिए दोनों साइड, तो beta by two is equal to alpha by one. भाई टू का डिवाइड करो ना तो इधर टू जाएगा और इधर टू से टू कैंसिल हो गया, तो alpha by one equal to beta by two. Clear हो गया कि नहीं हुआ? अब चलिए तीसरा निकालते हैं, ये हो गया, बोले done done, beta equals to two alpha, beta equals to two alpha, बहुत ही सिंपल है। तो अगर आपको अल्फा दिया गया, वो बोल दिया अल्फा आपके पास है जीरो पॉइंट थ्री फलाना फलाना, और आपको बोल दिया जाए बीटा निकालो, तो बहुत ही सिंपल है भाई साहब, दो का मल्टीप्लाई कर दो, two into zero point three, answer कितना जीरो पॉइंट सिक्स। समझ गए? हम्म, अगला, यस।